हेलो बॉयज एंड गर्ल्स, तो क्या हाल चाल? तो वो गाना सुना है ना, चंद दी कुड़ी बंगला दी बहन, दिन मेरा बिजली बिजली कहन। तो बेटा आज हम लोग CURRENT ELECTRICITY के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है? ओके, क्या बात है सर, सुबह सुबह ही गाना गा रहे हैं आप। कर देते हैं बेटा, हम भी इंसान हैं, सुनते रहते हैं गाना। तो बेटा आज अपने वन शॉट सीरीज में बेटा हम लोग शुरू करने जा रहे हैं CURRENT ELECTRICITY के बारे में। चार्ज एंड इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटर के बारे में पढ़ चुके हैं। आज पढ़ेंगे करंट यानी बिजली के बारे में, ठीक है। चलिए तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का मुकदमा। देखिए बेटा, आज के चैप्टर में सबसे पहले अपन लोगों को समझना है कि आखिरकार ये करंट क्या होता है, ठीक है। करंट, ठीक है, तो सबको पता है कि करंट क्या होता है। Electric current, rate of flow of electron, rate of flow of electron. हमारे पास एक चार्ज है, उसके फ्लो को, जिसपे से स्पेशली इलेक्ट्रॉन के फ्लो को हम लोग क्या बोलते हैं, करंट, ठीक है। ओके सर, हम समझ गए बात। अब इसका एक फॉर्मूला होता है बेटा, वो भी हम लोग देख लेते हैं। करंट को हम लोग आई से रिप्रेजेंट करते हैं and current is equal to Q by T, ठीक है। ये क्या होता है बेटा, जनरल फॉर्म, ठीक है। ऑल्सो आई एवरेज, एवरेज करंट अगर हमसे कोई पूछेगा तो क्या बोलेंगे, delta Q by delta T. अगर कोई हमसे पूछे एवरेज करंट तो बोलेंगे delta Q by delta T. अच्छा सर, ठीक है सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। And instantaneous current, instantaneous current ये क्या होता है बेटा, D Q upon D T. Instantaneous current क्या बताता है बेटा, इंस्टेंटेनियस करंट हमें ये बताता है कि सर इस पर्टिकुलर टाइम पे हमारा करंट कितना है। अच्छा, करंट का एसआई यूनिट क्या होता है बेटा, सबको पता है अभी तक तो एम्पियर। करंट का एसआई यूनिट क्या होता है बेटा, एम्पियर या कूलम पर सेकेंड और कूलम पर।
ठीक है बच्चों, बहुत सिंपल सी चीज थी, इसको हमें समझना था तो हमने समझ लिया। ठीक है, ओके सर। अब जो हम लोग को मेन बात करनी है वो करना है डायरेक्शन ऑफ करंट पे, डायरेक्शन ऑफ करंट पे। अब अगर हम डायरेक्शन ऑफ करंट की बात करें बेटा, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग, ये रहा हमारा हाई पोटेंशियल एरिया और ये हमारा लो पोटेंशियल एरिया। ठीक है, हम लोग मानते हैं कि करंट हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की ओर जाता है, करंट हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की ओर जाता है। ये आप लोग को भी मानना है कन्वेंशनली। ठीक है, बट अगर हम बात करें, दो केस ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ एक बल्ब लगा देते हैं। तो देखो बेटा, ये अपना हाई पोटेंशियल है, ये लो पोटेंशियल, ये हाई है और ये लो, ये हाई है और ये लो। एक्चुअली में <clears throat> इलेक्ट्रॉन हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर फ्लो करते हैं। ठीक है, बट करंट क्या होगा बेटा? करंट होगा अपना पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर। करंट क्या होगा बेटा? पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर। समझ में आ गया बच्चों? इसका ध्यान रखना। अगर कोई पूछे करंट का डायरेक्शन क्या है तो सीधे बोलोगे सर हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की ओर जाता है, यानी opposite to flow of electron, opposite to flow of electron, यही बोलना है बेटा। ठीक है, क्लियर है सबको? चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों। एक क्वेश्चन देते हैं आप लोग को, चलिए जल्दी करिए। सवाल है, सवाल है two if Q is equal to 2t plus 3, then find, then find number 1, current at 3 second and current till 3 second. चलिए बच्चा लोग, इसको करना है आप लोगों को, करिए, ट्राई कीजिए खुद से। चलिए बच्चों ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए। अरे हारना नहीं है बच्चा। चलो चलो देखो कैसे करेंगे, आओ जाओ पहले वाला देखते हैं। एट थ्री सेकेंड, तीन सेकेंड पे पूछ रहा है। जब भी किसी पर्टिकुलर टाइम पे हमसे कोई चीज पूछता है तो हम लोग इंस्टेंटेनियस निकालते हैं। हाँ सर, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, I is equal to D Q by D T. D Q कितना है रे, टू टी प्लस थ्री, तो टू टी प्लस थ्री का डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा रे, अरे बोलो रे सर, ये हो जाएगा आपका, अच्छा सॉरी सॉरी, यहाँ स्क्वायर ले लो बेटा, स्क्वायर ले लो, हम्म, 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 वरना मजा नहीं आएगा। ठीक है चलो, तो कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा फोर टू टू जा four T, two T square plus three का डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा sir, four T, four T यानी अब टी की वैल्यू रख दो, कितना हो गया तीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व एम्पियर। क्लियर है? आ जाओ बेटा, नाउ सेकंड पे चलते हैं। सेकंड पे, सेकंड पे क्या, current till second, current till three second, यानी I average निकालना है। I average यानी क्या हो गया बेटा, आपका हो गया टोटल चार्ज अपॉन टाइम। अच्छा डेल क्यू, अच्छा उसके लिए बेटा हम लोग को क्या क्या निकालना है, आ जाओ देख लेते हैं। At t is equal to zero, t is equal to zero, Q कितना आ जाएगा तीन। अरे यार टी समय जीरो रख के देखो कितना आ रहा है, यहाँ जीरो रखा क्यू थ्री आएगा। At t is equal to three, अब एक बार थ्री रख के देखो तो कितना आ रहा है, थ्री टू जा सिक्स प्लस नाइन, तो ये नाइन आ रहा है। डेल्टा क्यू कितना हो गया बेटा, डेल्टा क्यू हो गया sir final minus initial upon final minus initial, तो ये आ जाएगा तीन एम्पियर। देख लो बेटा एवरेज करंट कितना आया थ्री एम्पियर और इंस्टेंटेनियस करंट कितना आ गया बारह एम्पियर। सबको समझ में आ गया, क्लियर है? चलो एक चीज और बेटा जो इसके पिछले डायरेक्शन ऑफ करंट में हम लोग समझने जा रहे थे, करंट क्या है, स्केलर है, वेक्टर है या टेंसर है, क्योंकि करंट के पास डायरेक्शन भी मैग्नीट्यूड भी है। तो सबसे पहली बात बेटा, करंट वेक्टर नहीं है, दो उसके पास डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड होता है। क्यों? Does not follow triangle law. तो करंट क्या है बेटा? टेंसर है। Current is a tensor quantity, but अगर टेंसर ना दिया हो तो स्केलर भी लिख सकते हो, ठीक है। अगर टेंसर ना दिया हो तो स्केलर बोल सकते हो, पर वेक्टर तो नहीं है। बहुत बढ़िया, चलो आ जाओ, आ जाओ बेटा। अब कई बार हमको करंट का काम पड़ेगा, कई बार हमको करंट का ऐसा काम पड़ेगा कि हमें उसको वेक्टर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और जब हमें करंट के वेक्टर फॉर्म की जरूरत होगी बेटा, तो हम एक नए टर्म, अब करंट तो स्केलर है या टेंसर है, तो इसको वेक्टर कैसे बनाया जाए? तो करंट तो वेक्टर बनेगा नहीं, उसी का एक म्यूटेटेड रूप निकाल लेते हैं बेटा, जिसको हम लोग बोलते हैं करंट डेंसिटी। करंट डेंसिटी, तो करंट डेंसिटी क्या होता है बेटा? करंट डेंसिटी ये बेटा आपका हो जाता है रेशियो किसका? देखो तो करंट क्या बेटा, इसको ऐसे याद करो, करंट क्या है? करंट डेंसिटी होता है बेटा आपका जे, ठीक है। तो देखो बेटा ये क्या हो जाएगा, I equal to J A, तो ये हो जाएगा J A cos theta is equal to I, तो जे क्या हो जाता है बेटा, I by A cos theta. और वेक्टर फॉर्म में अगर आप लोग को लिखना है बेटा तो J is equal to I upon, आपकी अपनी श्रद्धा के ऊपर है कि आप कौन सा फॉलो करते हो। बहुत जगह J is equal to I by A भी लिखते हैं। मैक्सिमम टाइम पे ये होगा क्योंकि मैक्सिमम टाइम पे एरिया वेक्टर, मान लो ये है हमारा करंट ऐसे जा रहा है, डेंसिटी क्या है, एक एरिया से कितना करंट जा रहा है, ठीक है, एक एरिया से कितना करंट जा रहा है। तो कभी कभार क्या होता है, मैक्सिमम टाइम में क्या होता है बेटा, करंट ऐसे जा रहा होता है, एरिया वेक्टर भी इधर है, कॉस जीरो हो गया, एंगल कितना हो गया जीरो, तो ये हो जाता है बेटा ए कॉस जीरो क्या होता है वन, तो आई बाई ए भी बहुत लोग लिख देते हैं। ठीक है बच्चों, क्लियर है। चलो अब हेडिंग डालो एवरेज वेलोसिटी, सॉरी अब हेडिंग डाल लो बेटा ड्रिफ्ट वेलोसिटी। Vroom vroom vroom, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। अब आपको क्या लगता है कि इलेक्ट्रॉन सीधे जाता है, ऐसे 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 जाता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखो सबसे पहले बेटा मान लो अपन के पास कोई कंडक्टर है, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन जो होता है ना बेटा वो रैंडम मोशन कर रहा होता है, ठीक है। क्या कर रहा होता है बेटा? Random motion. और अगर मैं इस रैंडम मोशन की वेलोसिटी के बारे में बात करूं बेटा तो ये होता है ten to the power five metre per second के ऑर्डर में, ten to the power five metre per second के ऑर्डर में। देखो यार, सिर्फ चार्ज के होने से करंट नहीं मिलता, चार्ज का फ्लो करना भी जरूरी है, क्योंकि करंट क्या, flow of current, flow of charge. लेकिन वो चार्ज, वो चार्ज जो है कितना तेजी से फ्लो करे कि हमें कुछ आउटपुट मिले। अरे भाई मेरे यहाँ आने से थोड़ी कुछ होगा, मुझे आके यहाँ पे पढ़ाना भी तो पड़ेगा ना, तभी तो कुछ होगा, ठीक है। तुम्हारे बैंक जाने से थोड़ी कुछ होगा। देखो करंट क्या होता है, रेट ऑफ, किस रेट से चार्ज मूव कर रहा है उस पर डिपेंड कर रहा है। तो सर ये तो बहुत तेज है, तो यहाँ तो करंट मिलना चाहिए, पर नहीं मिलता बेटा। क्यों? क्योंकि देखो बेटा ये ऐसा रैंडम मोशन करता है ना, और, और भी इलेक्ट्रॉन जो रैंडम मोशन करते होंगे, जिससे क्या होता है बेटा, एक इलेक्ट्रॉन द्वारा जो करंट बनाया जाता है ना वो आपस में कैंसिल हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा? कैंसिल हो जाता है। चैनलाइज अनचैनलाइज चीज तो वैसे ही वेस्ट हो जाती है। क्लियर है? समझ में आ गया बच्चों? देख लीजिए अच्छे से, रैंडम मोशन हो रहा है, ठीक है। आइए बच्चों, अब हमने क्या किया सर, ठीक है आपकी बात हमने मान लिया, हमने अब इसको क्या किया, बैटरी से जोड़ दिया। अब हमने क्या किया बेटा, इसको बैटरी से जोड़ दिया। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है इसके साथ क्या होने वाला है, सोचिए। अब इस इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होने वाला है। अब देखो बेटा, जैसे ही आप इसको जोड़ दोगे ना, ऐसा नहीं कि वो अपना रैंडम मोशन बंद कर देगा, नहीं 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 नहीं। देखो दिखाते हैं, बड़ा करके थोड़ा दिखाते हैं भाई। ये अपना हो गया न्यूक्लियस, जहां पे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं। इलेक्ट्रॉन क्या करता है बेटा, गोल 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 घूमता रहता है। अब दूसरा एक है, क्या नाम है, दूसरा हमारे पास एटम है न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन। यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन गोल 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 घूमता रहता है। अब ये मोशन कैसा होगा बेटा? ये गोल गोल तो घूमेंगे, ये गोल गोल तो घूमेंगे, लेकिन अब कैसे जाएँगे? आगे की ओर जाएँगे। कैसे जाएँगे? आगे की ओर जाएँगे। कैसे जाएँगे बेटा? आगे की ओर। सबसे पहले क्लियर है बेटा, समझ में आया? अच्छा ठीक है, क्लियर। अच्छा, ये आगे की ओर जा रहा है, इसी को बोलते हैं बेटा, यहाँ से यहाँ जंप करने में उसको जितना distance per unit time cover किया है उसी को बोलते हैं हम लोग ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो समझ में आया बेटा? एक इलेक्ट्रॉन जब जंप करके दूसरे एटम पे जाता है और फिर आगे ऐसे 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 करके, जैसे कॉपी पास करते हो ना भाई, ये उसको दे दिए, उसको दे दिए, उसको दे दिए, उसको, एकदम वैसे ये पास होता है। क्लियर है बेटा? उसी को बोलते हैं बेटा हम लोग ड्रिफ्ट वेलोसिटी। और ड्रिफ्ट वेलोसिटी का जो ऑर्डर है बेटा वो कितना होता है? वी डी का जो ऑर्डर होता है ten to the power five four metre per second. Oh my god, इतना छोटा, इतना छोटा पहले कभी नहीं हुआ। तो बहुत ही कम है। हाँ बेटा, यानी बहुत ही कम स्पीड चाहिए हमें करंट बनाने के लिए। सोचो यहाँ पे इतना ज्यादा स्पीड होने के बावजूद करंट नहीं बन पाया, क्यों? क्योंकि सब रैंडम मोशन में थे। यहाँ पे V D equal to ten to power four metre per second order आ गया। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब इसके पीछे की थोड़ी कहानी समझ लेते हैं। अब इसके पीछे की थोड़ी कहानी समझ लेते हैं कि sir inside the conductor electric field हमेशा जीरो होता है। Inside the conductor electric field हमेशा क्या होता है? जीरो होता है। चलो एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ जंप, अच्छा ये डिस्टेंस कितना है बेटा? ये डिस्टेंस कितना आप ले लेना चाहोगे सर? डी ले लो, ठीक है। और यहाँ से यहाँ जंप करने में टाइम कितना लगा? टाउ। टाउ को क्या बोलते हैं? रिलैक्सेशन टाइम। ठीक है, आ जाओ। तो हम निकालते बेटा। देखो बेटा एक्सेलर सबको पता है, force is equal to, force is equal to Q E. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, force is equal to minus E E. Clear है बच्चा लोग, क्लियर है? अच्छा सर माइनस क्यों लिया? अरे बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रहा है, इलेक्ट्रॉन ऐसे आएगा ना, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट जाता है, तो बस बेटा मैंने दिखा दिया। अच्छा अब तो ये कितना हो जाएगा, acceleration is equal to M E E upon now. अब हम लोग क्या करेंगे बेटा, sir equation of motion use करेंगे। क्या होता है equation of motion? V is equal to U plus A T. आइए ये यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, V D is equal to U को जीरो मान लो plus E E upon M into E E upon M into tau. और ये आपके पास क्या आ गया बेटा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। क्या आ गया बेटा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी आप लोगों के सामने आ गया है। ठीक है सर, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिए बच्चा लोग। हो गया बच्चा लोग? और बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया सर। चलो अगर आप लोग को ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला पता चल गया तो यहाँ से आप लोगों को करंट का भी फॉर्मूला पता चल जाएगा, एक नया formula, current is equal to N E A V D, जहाँ पे ए क्या है, एरिया है, ए है क्रॉस सेक्शन, वी डी क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, एन क्या है, number of electron, and E क्या है सर, ई तो इलेक्ट्रॉन, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन है। क्लियर है बच्चों? इसी को हम लोग ऐसे भी याद करते हैं, I is equal to वीना। कैसे याद करते हैं, वीना। ठीक है बच्चों, क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चों, अगर यहाँ तक क्लियर है तो बहुत बढ़िया, पीठ थपथपाओ अपनी। अब बेटा थोड़ा आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग वो बात करने जा रहे हैं जो हम लोग क्लास टेंथ में पढ़े थे, ओम्स लॉ। हम लोग ओम्स लॉ के बारे में अब पढ़ने जा रहे हैं। क्या बोला था ओम्स लॉ ने? ओम्स लॉ ने क्या बोला था सर? ओम्स लॉ ने बहुत अच्छी चीज बोली थी, क्या? V is proportional to I, V is proportional to I। Voltage बढ़ेगा तो I बढ़ेगा। बहुत सारे बुकों में I is proportional to V लिख देते हैं, अरे नहीं रे Pushpa, V is proportional to I। तो हम लोग यहाँ क्या लिख सकते हैं sir? V is equal to I, V is equal to I R।
ठीक है बच्चों, जहाँ पे जहाँ पे आर क्या है बेटा, रेजिस्टेंस है, और इसकी एसआई यूनिट क्या है, ओम। क्लियर है बच्चों? चलो सर ये तो अपन लोगों को समझ में आ गया। अगर आ गया बेटा तो आइए अपने अगले टॉपिक पर चलते हैं जिसका नाम है रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस क्या होता है बेटा? सर रेजिस्टेंस होता है आर। आइए अब इसमें देख लेते हैं बेटा कुछ इंपॉर्टेंट चीज कि ये रेजिस्टेंस आया कैसे है। देखो बेटा रेजिस्टेंस होता है rho L upon A, rho L upon A, जहाँ पे एल क्या है बेटा, जहाँ पे एल क्या बेटा लेंथ है वायर की, ए है क्रॉस सेक्शन और रेजिस्टिविटी। ठीक है, अब यहाँ पे बेटा एक चीज ध्यान दीजिए, रेजिस्टिविटी क्लियर है बच्चों? ठीक है सर, अब थोड़ा समझते हैं इस रेजिस्टेंस के बारे में बेटा। तो देखो बेटा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं और मेरे साथ लिखते हुए चलिए चीज आप लोग, resistance depends upon R is proportional to L and R is inversely proportional to 1 by A, and R is also depends on temperature. R is equal to rho L by A, ये हमारे पास फॉर्मूला है। क्लियर है बेटा? अच्छा ठीक है सर, हम समझ गए ये बात, क्लियर है। अब रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी क्या होता है बेटा? सर ये एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है रेजिस्टेंस की। इंट्रिंसिक मतलब जो उसके अंदर हो, और, और क्या बोल सकते हैं? Resistance per unit area, resistance per unit area, per unit length को भी हम लोग क्या बोल सकते हैं? रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी। ठीक है बेटा, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब बेटा जैसे ही हम यहाँ पे पहुँच गए, अब कुछ इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में हमें बात करनी होगी। पहले रेजिस्टेंस वर्सेस रेजिस्टिविटी, ठीक है, आइए इसके बारे में पहले बात हो जाए। ठीक है, नंबर वन, रेजिस्टेंस कैसा है बेटा? एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। और रेजिस्टिविटी कैसा है? Depends upon length and area, depends upon temperature. ठीक है, क्लियर है बच्चा लोग? चलो उसके बाद changing the material can change the resistance. Resistivity is fixed for individual material. Clear है? समझ में आ गया बच्चा लोग? और लास्ट में रेजिस्टेंस depends on resistivity, but resistivity का रेजिस्टेंस से कोई लेना देना नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। बार बार टेम्परेचर के बारे में बात आ रही है, बार बार, तो आइए बात कर लेते हैं हम लोग। Effect of temperature on resistance. Temperature का क्या इफेक्ट पड़ता है रेजिस्टेंस पे बेटा, तो सबसे पहले हम लोग वो देख लेते हैं। तो उससे पहले बेटा हमारे पास क्या क्या होना चाहिए, उससे पहले बेटा हमारे पास तीन चीजें होती है सर, कंडक्टर, ठीक है, सेमीकंडक्टर एंड एलॉय। चलिए आइए देख लेते हैं। अब इन तीन केस में हम लोग समझते हैं कि टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा, ठीक है। तो देखो यार, कंडक्टर के केस में ना टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा, अभी सब समझा रहे हैं। सेमीकंडक्टर के केस में टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस घटेगा, और एलॉय के केस में क्या आएगा, टेम्परेचर बढ़ाने से नो सिग्निफिकेंट चेंज इन रेजिस्टेंस, ठीक है, क्लियर है। अच्छा समझते हैं क्या क्या कांड हो गया सर यहाँ पे। देखो बेटा, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो अपने साथ दो चीज होगा, एक फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे और रैंडम मोशन भी बढ़ेगा, ठीक है। फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो क्या होगा बेटा, कंडक्टिविटी बढ़ेगी, लेकिन रैंडम मोशन से क्या होगा, कोलिजन बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ एन इंक्रीज होगा, पर यहाँ पे क्या होगा बेटा, कोलिजन की वजह से करंट डिक्रीज होगा, यानी रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा। अब देखो बेटा, दोनों ही केस में क्या होगा ना, कंडक्टर के पास ऑलरेडी बहुत फ्री इलेक्ट्रॉन रहता है, तो थोड़ा सा फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ गया तो कुछ होगा नहीं, लेकिन अगर इन फ्री इलेक्ट्रॉन में दंगे हो गए ना, बड़े दिक्कत हो जाएँगे बेटा। इसी वजह से ये वाला केस जो है वो डोमिनेटिंग नहीं है और ये डोमिनेटिंग है, इसीलिए यहाँ रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। पर ऑन द अदर एंड यहाँ कहानी टोटली डिफरेंट है।
यहाँ पे क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएगा और यहाँ पे रैंडम मोशन भी बढ़ जाएगा। यहाँ पे हमें क्या मिलेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएँगे, यहाँ पे कोलिजन बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ पे कोलिजन उतना असर नहीं करेगा जितना नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएँगे सेमीकंडक्टर में। तो बेटा यहाँ पे ये वाला फैक्टर ज्यादा डोमिनेटिंग होगा। अच्छा, अब आता है बेटा एलॉय। एलॉय, एलॉय का क्या सीन है? अरे सर एलॉय का कोई सीन ही नहीं है। एलॉय में क्या होता है बेटा, एलॉय बनाया इसीलिए गया था। एलॉय क्या है? Mixture of other metals. अच्छा, एक मेटल को दूसरे मेटल मिक्स करके जो तैयार किया जाता है वही एलॉय होता है। अब इसको बनाया इसीलिए गया था बेटा कि हम कोई भी एक्सपेरिमेंट करें तो टेम्परेचर की वजह से हमारा रेजिस्टेंस ऊपर नीचे ना हो, ताकि हम प्रॉपर एक्सपेरिमेंट कर सकें। यही वजह है बेटा कि एलॉय के केस में बहुत ज़्यादा कोई चेंज नहीं होता है। एलॉय के केस में बहुत ज़्यादा कोई चेंज नहीं होता है। आइए अब कुछ फॉर्मूले देख लेते हैं, जैसे कि, जैसे कि R naught is equal to resistance initial resistance, R है फाइनल, अल्फा है coefficient of thermal expansion and delta T है change in temperature, change in temperature. आइए देखते हैं बेटा क्या हो रहा है। देखो बेटा फाइनल जो है ना, फाइनल रेजिस्टेंस, फाइनल रेजिस्टेंस हमेशा प्रोपोर्शनल होता है are not के। फाइनल रेजिस्टेंस किसके प्रोपोर्शनल होगा बेटा? Are not के। जितना बड़ा रेजिस्टेंस होगा, ठीक है, अरे यार छोटा ऐसे समझो, छोटा आटा है उसको बहुत ज़्यादा लंबा थोड़ी खींच पाओगे, बड़ा आटा है तो उसको और लंबा खींच पाओगे। तो अगर शुरू में रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो उसको और ज़्यादा किया जा सकता है। बहुत बढ़िया, क्लियर है sir. R is proportional to R naught, ठीक है। Also R is proportional to delta T, R is proportional to delta T.
ठीक है सर, जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाएंगे रेजिस्टेंस बढ़ेगा, चेंज इन रेजिस्टेंस बढ़ेगा, चेंज इन रेजिस्टेंस होगा। अब इन दोनों को जोड़ देते हैं तो हो जाएगा delta R is equal to R naught alpha delta. ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है बेटा, ये आप लोगों को अच्छे से याद करना है। अब डेल्टा आर को क्या लिख सकते हैं, R F minus R naught is equal to R naught alpha delta T. R F कितना हो गया सर, are not उधर चला जाएगा, R naught one plus alpha delta. Oh my god sir, ये भी तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बन गया अपने पास। सिमिलरली, सिमिलरली बेटा आप लोग क्या लिख सकते हो इसी similarly resistivity F is equal to 1 plus F delta T, 1 plus F is equal to delta T, ये भी फॉर्मूला अपने पास बन गया। चलिए बेटा आइए आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। सबको समझ में आ गया, ये क्लियर है? किसी को कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। आइए अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बेटा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, combination of, combination of resistance, combination of resistance. अब कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस में हम लोग क्या पढ़ेंगे, सीरीज और पैरेलल। कि भैया रेजिस्टेंस या तो सीरीज में अरेंज होता है और या तो सर पैरेलल में होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब अगर हम बात करें सीरीज की, अगर हम सीरीज की बात करें बेटा, तो सीरीज में अपन का जो रेजिस्टेंस होता है वो कैसा होता है, ऐसा। इसका नाम रख लो R one, R two and R three. Parallel में रेजिस्टेंस कैसा होता है, R one, R two and R three. ठीक है सर, बहुत बढ़िया। एक काम करते हैं बेटा, इनको ना थोड़ा बैटरी से जोड़ दे ताकि थोड़ा मजा आ जाए। ये हो गया अभी, इसमें से करंट आएगा आई, ठीक है। ये भी क्या हो गया बेटा, वी, और इसमें से भी करंट कितना आएगा। देखो बेटा, जब भी ये करोगे ना, एक चीज याद रखना, करंट को ना बहता हुआ पानी मान लो ताकि सॉल्व करने में आसानी हो। करंट को क्या मानोगे, बहता हुआ पानी। और ये जो रेजिस्टेंस है ना, जो ऐसे ऐसे जो उबड़ खाबड़ बना है, इसको समझ लो सीढ़ी। क्या समझोगे बेटा, सीढ़ी। और ये जो वी है वोल्टेज, इसको क्या समझोगे, फ्लोर। देखो लिख दे रहे हैं, आई को क्या समझो, वाटर, ठीक है। वी को क्या समझो, फ्लोर, मंजिल। एंड रेजिस्टेंस को क्या समझो, स्टेयर्स, सीढ़ियाँ। यानी जब भी रेजिस्टेंस आएगा, यानी सीढ़ी आएगी तो फ्लोर चेंज होगा, यानी जब भी रेजिस्टेंस आएगा वोल्टेज चेंज होगा। बहुत बढ़िया सर, आ गया समझ में। आ बेटा कुछ इंपॉर्टेंट बातें, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। देखो बेटा, यहाँ करंट पानी यहाँ निकला तो पानी यहाँ भी उतना ही जाएगा, यहाँ भी उतना ही जाएगा, यहाँ भी उतना ही जाएगा। तो सीरीज में याद रखना बेटा, आई क्या होता है, मान लो यहाँ वी था, यहाँ मान लो we one हुआ, यहाँ we to हुआ और यहाँ we three. अरे सीढ़ी आए तो फ्लोर चेंज होगा ना, तो यहाँ पे वी क्या होता है बेटा, डिफरेंट। क्लियर है, बस ये चीज याद रखना है। हो गया बेटा, आ जाओ, बल्ले बल्ले, ओ बल्ले बल्ले, ओ शाबा शाबा। तो देखो बेटा, यहाँ पे वोल्टेज कितना हो गया, V one, V two and V three, V one, V two and V three. Current कितना हो गया सर इसमें, आई, इसमें भी कितना गया आई, और इसमें भी कितना गया आई। अच्छा सर ठीक है, V is equal to V one plus V two plus V three. ठीक है सर, V को क्या लिख सकते हैं बेटा, I R is equal to I R one plus I R two plus I R three. I से आई सब मर गया तो आर इक्विवेलेंट कितना आ गया बेटा, R one plus R two plus R three. और बेटा मैंने आपसे कहा था कि अगर सीरीज में रेजिस्टेंस होगा तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, R one plus R two plus R three. चलिए बेटा अब चलते हैं अपने दूसरे म-, आदमी की ओर। यहां पे बेटा पैरेलल के केस में क्या होगा? पैरेलल के केस में डिफरेंट हो जाएगा भैया। आई क्या होगा? अरे यार यहाँ से आई जा रहा है, तीन हिस्सों में बढ़ जाएगा कि नहीं? डिफरेंट हो जाएगा। एक पाइप के आगे तीन पाइप और लगा दोगे तो पानी तो अलग ही हो जाएगा ना। और यहाँ पे देखो, इस फ्लोर से भी एक ही फ्लो-, इस सीढ़ी से भी एक ही फ्लोर पे जा रहे हो, इस सीढ़ी से भी एक ही फ्लोर पे और इस सीढ़ी से भी, तो यानी वी क्या हो जाएगा यहाँ? बहुत बढ़िया। तो बेटा यहाँ पे क्या हो जाएगा? I one, I two and अंधा भी बता देगा सर, अंधा क्या बता देगा? अंधा ये बता देगा बेटा I is equal to I one plus I two plus I three. तो ये कितना हो जाएगा बेटा? V upon R is equal to V upon R one plus V upon R two plus V upon R three. ठीक है, ओके सर। V से V, V, V मर गया सब, तो क्या आ जाएगा बेटा final answer? One upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. लो बेटा मार्केट में एक और फार्मूला हमें मिल गया कि पैरेलल के हम लोग क्या यूज करेंगे, one upon R equivalent plus one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. समझ में आ गया बच्चों? ये पूरा चीज हम लोग यूज करेंगे। आइए बेटा अब चलते हैं हम लोग अपने अगले पड़ाव पे, ठीक है। अब बेटा हम लोग बात करने जा रहे हैं, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं बेटा इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बारे में। किसके बारे में बेटा बात करने जा रहे हैं? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो सबसे पहले बेटा याद रखना है, सबसे पहले हमें घबराना नहीं है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या होता है बेटा? इलेक्ट्रिकल एनर्जी होता है बेटा वी आई टी। अब आप कहोगे सर ये कैसे आ गया, आप पूछोगे सर ये कैसे, अरे रुको, वी आई टी, आई को क्या लिख सकते हैं, वी को क्या लिख सकते हैं sir, I square R T, और क्या लिख सकते हैं, वी स्क्वायर अपॉन आर।
चलिए अब ये आया कैसे सर, ये तो बता दीजिए। आइए देख लेते आया कैसे। अरे बेटा सबको पता है वर्क एनर्जी का एक फॉर्म है, ये क्या होता है बेटा, क्यूवी, क्यूवी होता है। हाँ सर बिल्कुल होता है। अब सबको पता है बेटा कि क्यू को क्या लिख सकते हैं हम लोग, work is equal to electric field, अरे work is equal to energy into Q V. Q को क्या लिख सकते हैं sir, I into T into V. तो यहाँ से क्या आ गया, वी आई टी। समझ में आ गया बेटा, क्लियर है। अच्छा आ जाओ बेटा अगले टॉपिक पे जिसका नाम है पावर। क्या नाम है बेटा, पावर। अब पावर क्या होता है बेटा, तो पावर कुछ नहीं होता है, पावर होता है एनर्जी अपॉन टाइम, बस। तो ये कितना हो जाएगा, V I is equal to I square R is equal to V square by. बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर फॉर्मूला कौन सा यूज करें। अरे बेटा जो दिया रहेगा वी आई वी और आर दिया रहेगा तो ये यूज करना, आई और आर दिया रहेगा तो ये यूज करना। मैक्सिमम केस में हम लोग ऐसे ये वाला यूज करते हैं, पर ऐसा नहीं कि यही करना है, मैक्सिमम केस में मैं बता रहा हूँ, हर जगह भी नहीं यूज करना है। न्यूमेरिकल लगाते लगाते आप लोग समझ जाएंगे। क्लियर है बेटा, समझ में आ गया? अच्छा ठीक है सर, समझ में आ गया। अगले केस पे चलते बेटा। अब हम लोग बात करने जा रहे बेटा किरचॉफ लॉ के बारे में। किसके बारे में बेटा? किरचॉफ लॉ के बारे में। किरचॉफ लॉ भैया क्या कहता है, ध्यान से सुनिएगा। किरचॉफ लॉ बेसिकली बेटा हम लोग तब यूज करते हैं जब हमारे पास बहुत सारी बैटरीज और बहुत सारी रेजिस्टेंस आ जाए, तब हम लोग किरचॉफ लॉ यूज करते हैं। जब एक सर्किट में हमारे पास बहुत सारी बैटरीज और बहुत सारे रेजिस्टेंस आ जाए तो हम लोग किरचॉफ लॉ यूज करते हैं। तो किरचॉफ लॉ बेटा दो पार्ट में बचा बटा हुआ है।
First law and second law. First law क्या कहता है? किरचॉफ करंट लॉ, जिसको हम लोग जंक्शन रूल भी कहते हैं। और सेकेंड लॉ क्या है बेटा? किरचॉफ वोल्टेज लॉ, जिसको अपन लोग लूप रूल भी कहते हैं। क्या है सर ये बवाल? देखो बेटा, अगर एक करंट आ रहा है I one, एक करंट आ रहा है आई टू और एक करंट आ रहा है I three, तो बेटा यहाँ पे एक कवि कहना चाहता है कि जंक्शन पे कभी भी करंट, जंक्शन पे करंट क्या होगा? जीरो, यानी I one, एक मिनट बेटा एक काम करते हैं, तो बेटा नियम ये कहता है I one plus I two plus I three is equal to zero, यानी जितना करंट आया है उतना करंट जाएगा, जंक्शन के पास कोई करंट नहीं रहेगा, ना वो कोई करंट बनाता है ना रखेगा। क्लियर है बेटा, समझ में आ गया? चलो बहुत बढ़िया। दूसरा नियम ये कहता है बेटा कि अगर मान लो हमारे पास कोई लूप है, ठीक है, अपन के पास कोई क्लोज लूप है, एक चीज याद रखना, दूसरा लॉ कहता है कि delta V change in potential inside loop कितना होता है? जीरो। लूप के अंदर कोई भी पोटेंशियल चेंज नहीं होगा। बस यही क्या कहता है आपका किरचॉफ लॉ। यही क्या कहता है बेटा आपका किरचॉफ लॉ। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया? एक आध क्वेश्चन लगाओगे क्या ताकि मन एकदम हरा हो जाए, गनगना जाए? चलो क्वेश्चन लगवा देते हैं आप लोगों से, ठीक है, क्वेश्चन लगवा देते हैं। या चलिए क्वेश्चन आप लोग को हम डिटेल सीरीज में लगवा देंगे। अभी बेटा हम लोग बात करने जा रहे हैं अपने अगले पॉइंट के बारे में, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स यानी ईएमएफ।
देखो बेटा, इसके नाम में फोर्स है, इसका मतलब ये नहीं कि ये कोई फोर्स है, ठीक है। इसके नाम में फोर्स है, इसका मतलब ये नहीं कि ये कोई फोर्स है, ये एक तरह का वोल्टेज ही है, ठीक है, ये एक तरह का वोल्टेज ही है। अब ये होता क्या है, देखो बेटा, मान लो ये हमारे पास एक बैटरी है, ये प्लस हो गया और ये माइनस। मान लो मेरे अंदर, मैंने खाना खाया, खूब खाना खाया, मेरे अंदर जो एनर्जी है वो 5000 जूल की है। कितनी है बेटा? 5000 जूल की। तो क्या मैं ये पूरे 5000 जूल का काम कर लूंगा? नहीं, लगता तो है कि मेरे अंदर 5000 जूल है तो मैं पूरे 5000 का जूल का काम कर लूंगा, लेकिन नहीं, मैं करूंगा 4500 जूल का काम। क्यों? क्योंकि 500 तो मेरा शरीर ही खा जाएगा अपने आप को जिंदा रखने के लिए। देखने में लग रहा है कि मेरा 5000 लगेगा, लेकिन कुछ मेरे अंदर ही इंटरनल एनर्जी यूज हो जा रही है। उसी तरह बेटा यहां पे भी ईएमएफ क्या होता है? EMF total energy inside a battery या total voltage inside a battery, उसी को क्या बोलते हैं बेटा हम लोग? ईएमएफ। क्लियर है? जैसा अगर कोई बैटरी लेने जाओ, डबल ए बैटरी, उस पर क्या लिखा रहता है? 1.2 वोल्ट। क्या तुमको क्या लगता है तुम पूरा 1.2 वोल्ट का पूरा इस्तेमाल कर लेते हो? नहीं, तुम यूज कर पाते हो 0.9, क्योंकि 0.3 कहाँ वेस्ट हो जाता है उसके इंटरनल रेजिस्टेंस में। भाई इंटरनल भी तो उसके रॉड और सब लगी रहती है। समझ में आया बेटा? क्लियर है? तो आ जाओ बेटा इसका फॉर्मूला देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा इसको समझना बहुत आसान है, ये प्लस है ये माइनस है, तो बेटा ये हो गया V1, हम्म, ये हो गया क्या बेटा V1, और ये हो गया आपका V2। तो याद रखना बेटा इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या होता है? E is equal to V1 plus, कैसे हुआ sir? E is equal to, E is equal to V1 minus minus V2। आओ इसको और डिटेल में हम लोग देखते हैं, आओ इसको और डिटेल में हम लोग निकालते हैं। तो देखो बेटा ये अपने बैटरी का अंदर का डिजाइन बना रहा हूं मैं।
ईएमएफ को हम लोग ई से दिखाते हैं और ये बेटा अपना ए और ये अपना, ठीक है, क्लियर है। एक चीज और जान जाओ, V A minus V B को हम लोग क्या बोलेंगे, V। V A minus V B को हम लोग क्या बोलेंगे, वी। तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना हो जाएगा बेटा, चलिए बताइए, यहाँ पे पोटेंशियल कितना हो जाएगा। मान लीजिए हम यहाँ से करंट जा रहा है हमारा कितना, आई, यहाँ से हमारा I करंट जा रहा है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना बेटा, V A minus V B यानी delta V is equal to कितना हो जाएगा, पोटेंशियल जो यहाँ पे माइनस इंटरनल, ये होता है बेटा delta V is equal to E minus R. अच्छा, कई लोग कहेंगे सर मजा नहीं आया सर, थोड़ा अच्छे से बता दीजिए इसको। तो देखो बेटा सिंपल सा तरीका है, बहुत ही सिंपल तरीका है। करंट क्या होता है, टोटल वोल्टेज। तो टोटल वोल्टेज कितना हो जाएगा बेटा, डेल्टा वी अपॉन आर। आप ऐसे भी याद कर सकते हो, आपकी अपनी मर्जी। ये है ईएमएफ का फॉर्मूला। अब, अब, अब कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस हम लोगों ने पढ़ लिया, तो अब पढ़ लेते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ सेल। तो सेल भी क्या हो सकते हैं बेटा, सीरीज में और पैरेलल में। तो सीरीज में कैसे लिखेंगे बेटा, सीरीज में देखो सेल कैसे दिखाई देंगे। सीरीज में ये ऐसे दिखाई देंगे, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया बच्चों की कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। और मान लो हर बैटरी की अपनी क्या होगी, इंटरनल रेजिस्टेंस भी होगी, R one, R two, R three, R four. Parallel में कैसा होता है बेटा, सर पैरेलल में ये ऐसा, ठीक है, पैरेलल मान लो हमने दो बैटरी लगा दी, ई वन ई टू, और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है बेटा, आर वन एंड। बहुत बढ़िया। तो याद रखिएगा बेटा, ई इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, E one plus E two plus E three E four. चूंकि ये देखिए रेजिस्टेंस सारे सीरीज में लगे हैं तो आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, R one plus R two plus R three. Clear है बच्चों, समझ में आ गया? अगर मान लीजिए इफ, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, E equivalent is equal to N E M F and R equivalent is equal to N R. Clear है बच्चों, समझ में आ गया? अब बात करते हैं हम लोग बेटा पैरेलल वाले की। अब हम लोग बात करेंगे बेटा पैरेलल वाले की। तो पैरेलल के केस में क्या हो जाएगा बेटा, ई इक्वी है, है, है। लिख लीजिए बेटा, पहले ये लिख लिया, ई इक्विवेलेंट हो जाएगा E one R one plus E two R two upon one upon R one plus one upon, लिख लीजिए बच्चा लोग। क्लियर है बच्चा लोग? ये है इसका सीधा सीधा फॉर्मूला। नाउ अब हम लोग बढ़ते हैं अपने आज के आखिरी टॉपिक पे, जिसका नाम है व्हीटस्टोन ब्रिज। बहुत सिंपल सा फंडा बेटा इसका, बहुत सिंपल सा सेटअप है, कुछ नहीं कह रहा है। अगर मान लीजिए हमारा रेजिस्टेंस लगा हुआ है चार, P P Q R S, बीच में लगा है गैल्वेनोमीटर और इसको हमने जोड़ दिया बेटा बैटरी से। तो ये बोलता है there will be no deflection in galvanometer If P by Q is equal to R by P by Q is equal to R by, अगर P by Q R by S के बराबर है, इसका मतलब यहाँ पे कोई करंट नहीं होगा। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया? तो बच्चों आज के लिए CURRENT ELECTRICITY हमारा खत्म होता है। हम लोग ने इसको बहुत अच्छे से पूरा फिनिश किया है, एक एक टॉपिक को डिस्कस किया है। इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन के लिए आप चाहें तो हमारे प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं CURRENT ELECTRICITY के, और वहां पे इस सबका डेरिवेशन आराम से आप देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, बाकी अच्छे से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। This is your physics faculty Avinash Singh signing off for today. Thank you.